नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 5 अक्टूबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में एसआई के पदों पर आज से आवेदन शुरू। एडीएम सह नोडल अधिकारी ने बताया कैसे कराई गई जाति गणना। महापर्व छठ में बिहार आने वाले सभी ट्रेनों में लंबी वेटिंग। राज्य में इतने लागत से विकसित होंगे 513 उच्च माध्यमिक स्कूल। Pankaj Tripathi ने अपने फिल्मों में काम करने को लेकर कहा ये। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार में एसआई के पदों पर आज से आवेदन शुरू। अगर आप भी Bihar Police Sub Inspector भर्ती परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा दरोगा के 1275 पदों पर भर्ती के लिए आज से आवेदन करने की शुरुआत कर दी गई है। ऐसे में इच्छुक अभ्यर्थी जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आज से बीपीएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट bpssc.bih.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी भी विषय में ग्रेजुएशन पास होना अनिवार्य है। इस भर्ती के लिए चयन तीन चरणों में किया जाएगा। पहला प्रीलिम्स परीक्षा, दूसरा मेंस परीक्षा और तीसरा फिजिकल टेस्ट। एडीएम सह नोडल अधिकारी ने बताया कैसे कराई गई जाति गणना। बिहार में जब से जाति गणना की रिपोर्ट जारी की गई है तब से राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। अब इसी कड़ी में बिहार की राजधानी पटना के एडीएम सह नोडल अधिकारी मनोरंजन कुमार के द्वारा जातीय गणना को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार में दो चरणों में जातीय गणना कराई गई है, जिसके पहले चरण में घरों की गणना की गई और लोगों से फॉर्म में मौजूद दस सवाल पूछे गए। वहीं दूसरे चरण में जाति आर्थिक समेत फॉर्म में मौजूद सत्रह सवाल पूछे गए, जिसके बाद दोनों चरणों में जो फॉर्म भरा गया और उससे जो जानकारी मिली उसे डेटा एक मोबाइल ऐप पर अपलोड किया गया। उन्होंने बताया कि जाति सर्वे के काम में पाँच लाख लोगों को लगाया गया था और इस पर कुल 500 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। बता दें कि जातीय सर्वे कराने की जिम्मेदारी सामान्य प्रशासन विभाग को सौंपी गई थी, जिसके मुखिया मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थे। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे बड़ी पटन देवी के बारे में। बड़ी पटन देवी बिहार की राजधानी पटना में गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली प्रसिद्ध सिख गुरुद्वारा हरमंदिर साहिब के दक्षिण पूर्व में है। बावन शक्ति पीठों में से एक यह माना जाता है। माना जाता है कि मां सती की दाहिनी जंघा और पाटा और कपड़ा मगध में गिर गया, जिसकी पहचान पटना के महाराजगंज और चौक क्षेत्र के रूप में की गई। इसलिए इन क्षेत्रों में बड़ी पटन देवी और छोटी पटन देवी के दो अलग अलग मंदिर बनाए गए हैं, जिन्हें पटना रेलवे जंक्शन के पूर्व में स्थित मां सर्वंकरी पाटनेश्वरी भी कहा जाता है। मंदिर का विशेष महत्व है क्योंकि यहाँ तीनों रूप की शक्तियां महालक्ष्मी, महासरस्वती और महाकाली पत्थर की प्रतिमाओं के रूप में मौजूद हैं। हालांकि वैष्णो देवी में तीन देवी हैं, लेकिन वे वहां केवल पिंड रूप में मौजूद हैं। गर्भगृह के अंदर देवी की काली पत्थर की प्रतिमाओं को खड़े मुद्रा में सिंहासन पर रखा जाता है। गर्भगृह के ठीक सामने एक बड़ा हवन कुंड है, जहां लोग इसकी अग्नि में लगातार पूजा सामग्री चढ़ाते हैं और सिंदूर और फूलों से धार्मिक अनुष्ठान करते हैं।
एक बड़ा बरामदा गर्भगृह के सामने की जगह को कवर करता है और हवन कुंड इस बरामदे के निकास द्वार के सामने स्थित है। नीरज चोपड़ा ने एशियन गेम्स 2023 में भारत को दिलाया सत्रहवां गोल्ड। चीन के हांगझाऊ में आयोजित उन्नीसवें एशियन गेम्स में भारत के star javelin throw athlete Neeraj Chopra के द्वारा लगातार दूसरी बार गोल्ड मेडल जीतते हुए इतिहास रच दिया गया है। बता दें कि नीरज चोपड़ा ने भारत को एशियन गेम्स 2023 में सत्रहवां गोल्ड मेडल दिलवाया है। मालूम हो कि नीरज की ओर से पहला थ्रो बेरासी दशमलव तीन आठ मीटर तक फेंका गया, वहीं दूसरा थ्रो चौरासी दशमलव चार नौ मीटर, तीसरा थ्रो प्रयास फाउल रहा, जिसके बाद उन्होंने चौथा थ्रो अट्ठासी दशमलव आठ आठ मीटर तक फेंका और फिर पांचवें और आखिरी थ्रो में उनका प्रयास फाउल रहा। मालूम हो कि नीरज चोपड़ा का यह साल का आखिरी इवेंट था। इससे पहले उन्होंने बुडापेस्ट में आयोजित वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास कायम किया था। महापर्व छठ में बिहार आने वाली सभी ट्रेनों में लंबी वेटिंग। 19 नवंबर को छठ है, ऐसे में दिल्ली समेत अन्य प्रमुख स्थानों से बिहार आने वाली ट्रेनों में लंबी वेटिंग देखी जा रही है। बता दें कि अधिकांश ट्रेनों में 200 ऊपर वेटिंग है। वहीं 14 नवंबर से लेकर 18 नवंबर तक बिहार आने वाले किसी भी ट्रेन में सीट नहीं है। ऐसे में ऐसे में अब वे लोग जो बिहार आना चाह रहे हैं उनके पास ब्रेक जर्नी के साथ कनेक्टिंग ट्रेन का विकल्प है। हालांकि पूर्व मध्य रेल के सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार छठ के दौरान यात्रियों की भीड़ को देखते हुए 50 से अधिक स्पेशल ट्रेनों के परिचालन की तैयारी की गई है। ऐसे में यात्रियों के पास एक विकल्प स्पेशल ट्रेनों का भी बचता है। मालूम हो कि स्पेशल ट्रेनों का शेड्यूल रूट वाइज जारी किया जाएगा। बता दें कि दिल्ली से बिहार आने वाली ट्रेनों में वेटिंग लिस्ट काफी लंबी है। बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन वस्त्र एवं चर्म नीति के तहत मिल रही ये सहायता। बीते दिन आईपीआरडी विभाग के द्वारा एक्स पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन वस्त्र एवं चर्म नीति 2022 के तहत किस किस प्रकार की सहायता और अनुदान का लाभ दिया जा रहा है। बता दें कि शेयर किए गए पोस्ट के अनुसार इस नीति के तहत उद्योग लगाने पर 15% का पूंजीगत अनुदान अधिकतम 10 करोड़ रुपए दिए जाते हैं। इसके अलावा बिजली बिल में भी प्रति यूनिट 2 रुपए का अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। हर माह प्रति वर्कर 3 से 2000 रुपए तक वेतन मद में प्रोत्साहन राशि दी जाती। निर्यात होने वाले कार्गो पर माल भाड़े 30% की प्रतिपूर्ति अधिकतम 10 लाख रुपए प्रति वर्ष दी जाती है। सालाना प्रति पेटेंट 10 लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाता और बिहार औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 के अंतर्गत मिलने वाले सभी लाभ भी दिए जाते हैं। इस परियोजना की लागत तीन सौ बिरानवे दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए है। बिहार में दो दिन तक आयोजित होगा पर्यटन मेला। पर्यटन विकास निगम के महाप्रबंधक नंदकिशोर के द्वारा यह जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के द्वारा 7 और 8 अक्टूबर को बिहार की राजधानी patna के ज्ञान भवन सम्राट अशोक कन्वेंशन सेंटर में टूरिज्म एंड ट्रेवल फेयर का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें 8 से अधिक राज्यों के टूर ऑपरेटर शामिल होंगे। उन्होंने बताया कि 7 अक्टूबर को बिहार में पहले ट्रैवल और टूरिज्म फेयर का भी शुभारंभ किया जाएगा। मालूम हो कि इस आयोजन में नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका के प्रतिनिधि के शामिल होने की भी आशंका जताई गई है।
बता दें कि इस आयोजन में 10 भारतीय राज्यों से 125 से अधिक प्रतिभागी व बिहार से 1000 से अधिक टूर ऑपरेटरों और ट्रैवल एजेंटों को भागदौड़ की संभावना है। जिन राज्यों के द्वारा इस आयोजन में शामिल होने के लिए सहमति दे दी गई है उनमें उत्तर प्रदेश, पंजाब, गुजरात, तमिलनाडु, हरियाणा, छत्तीसगढ़ और झारखंड राज्य शामिल है। Pankaj Tripathi ने अपने फिल्मों में काम करने को लेकर कहा ये बिहार के लाल और बॉलीवुड के फेमस कलाकार Pankaj Tripathi के द्वारा पीटीआई से बातचीत करते हुए क्वालिटी वर्क पर बात करते हुए कहा गया कि अब उन्होंने थोड़ा धीमे चलने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि मैंने फिल्में करना कम कर दिया है क्योंकि अब मैं थक गया हूँ। एक वक्त रहा है कि मुझे याद भी नहीं रहता था कि मैंने ये शॉर्ट्स कब दिया और क्या हुआ, किस फिल्म के लिए दिया। उन्होंने कहा कि ये कुछ अच्छा सिचुएशन नहीं है, आप 340 दिन एक्टिंग नहीं कर सकते और मैं ऐसा ही कर रहा था, लेकिन अब मैं ऐसा नहीं करना चाहता। मुझे वो कहानियां पसंद आई और मैं उनमें काम करने के लिए तैयार हो गया। इशू ये है कि जब आप भूखे होते हैं तो आप अधिक खा लेते हैं और अगर टेबल पर अच्छा अच्छा खाना हो तो ये तय है कि आप ओवर ईट करेंगे। तो ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ। उसी तरह से मेरे सामने बहुत सारे काम आए और मैंने ओवर ईटिंग शुरू कर दी। रेल मंत्री ने शेयर की स्लीपर वंदे भारत ट्रेन की तस्वीरें। भारतीय रेलवे की तरफ से वर्तमान में देश के कई रूटों पर चेयर कार वाली सुविधा की semi high speed train Vande Bharat express का परिचालन किया जा रहा है, लेकिन बहुत जल्द ही रेलवे की ओर से स्लीपर वंदे भारत एक्सप्रेस की भी शुरुआत की जाएगी। बता दें कि स्लीपर वंदे भारत एक्सप्रेस तस्वीर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की गई है और लिखा गया है कि 2024 में इस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत की जाएगी, इसकी तैयारी चल रही है। मालूम हो कि रेल मंत्री के द्वारा जो तस्वीर शेयर की गई है उसमें स्लीपर वंदे भारत एक्सप्रेस के कोच लग्जरी होने के साथ ही काफी खुले खुले दिख रहे हैं और साथ ही इसमें सामान्य ट्रेनों की तुलना में अधिक सुविधा मौजूद है। ट्रेन का इंटीरियर भी काफी खूबसूरत दिख रहा है। सीटों से लेकर हर जगह रंग बिरंगी लाइट लगी हुई है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे जाहिदा हिना के बारे में। जाहिदा हिना का जन्म आज ही के दिन 1946 में हुआ था। यह एक उर्दू कहानीकार, संपादक, लेखक व नाटककार है। इन्होंने अपनी पहली कहानी की रचना 9 साल की उम्र में की। इन्होंने कराची विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि ली तथा उनका पहला निबंध उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुआ। उन्होंने पत्रकारिता को अपना कार्यक्षेत्र चुना और 1960 के मध्य में उन्होंने पत्रकारिता आरंभ की। वे 1988 से 2005 तक दैनिक जंग नामक अखबार से जुड़ी रहीं और 2005 में उन्होंने दैनिक एक्सप्रेस नामक अखबार का रुख किया। 2006 से वे एक भारतीय अखबार दैनिक भास्कर की रविवार को प्रकाशित होने वाले पत्रिका रसरंग में पाकिस्तान डायरी नामक लेख लिख रही हैं। वे रेडियो पाकिस्तान, बीबीसी उर्दू तथा वॉइस ऑफ अमेरिका फॉर कार्यरत है। वे कराची पाकिस्तान में रहती है। जाहिदा हिना ने लगभग 2000 से भी ज्यादा पत्रकारी लेख लिखे हैं। उनके कई कहानियां हिंदी, मराठी, बंगाली तथा अंग्रेजी में अनुवादित हुई है। उन्हें कई सम्मानों से भी नवाजा गया है।
राज्य में इतने लागत से विकसित होंगे 513 उच्च माध्यमिक स्कूल। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा चौसठ करोड़ रुपए जारी कर राज्य के 513 उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय को विकसित करने का काम किया जाएगा। बता दें कि इसमें से प्रत्येक विद्यालय के लिए दो करोड़ सैंतीस लाख रुपए का आवंटन किया गया है। मालूम हो कि इस कार्य को पूरा करने के लिए कुल 1217 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है, जिसमें से पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए बिहार राज्य शैक्षणिक आधारभूत संरचना विकास निगम को दिए जा चुके हैं और बाकी की बची राशि निगम को जारी की जानी है। वहीं इसके अलावा बिहार सरकार की ओर से तेरह दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए की लागत से सिमलतल्ला आवासीय विद्यालय में आधारभूत संरचना के विकास का कार्य भी किया जाएगा। इसके लिए कार्य योजना तैयार की गई है। patna Zoo में एक बार फिर से कर पाएंगे बाल रेल की सवारी। बहुत जल्द ही बिहार की राजधानी patna में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान में एक बार फिर से लोगों को रेल की सवारी करने को मिलेगी। बता दें कि इसको लेकर प्रोजेक्ट तैयार कर दिए गए हैं और दानापुर मंडल को भेज दिया गया है। मालूम हो कि इस पर करीब सात दशमलव नौ छह करोड़ रुपए खर्च आने की संभावना है। वहीं नए प्रस्ताव के अनुसार रेल की पटरियों की लंबाई चार दशमलव चार किलोमीटर से घटकर तीन दशमलव एक सात किलोमीटर हो जाएगी। बता दें करीब नौ साल के बाद एक बार फिर से रेल सवारी की शुरुआत होने वाली है। patna Zoo में इसकी शुरुआत पहली बार उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई थी। उस समय रेल पटरियों की लंबाई मात्र एक दशमलव पाँच नौ किलोमीटर थी। patna Zoo में इस रेल की सवारी को शुरू करने के बाद पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा कई बार की जा चुकी है। प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व के जिलों में बारिश की संभावना। बिहार में लौटते मानसून में खूब बारिश हो रही है। पिछले दो दिनों से प्रदेश में झमाझम बारिश हो रही। राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में बारिश दर्ज की गई है। मौसम विभाग की माने तो देश के पूर्वी क्षेत्र में कम दबाव का क्षेत्र बनने के कारण पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और झारखंड के कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। पाँच अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व के भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं kishanganj, purnea और katihar जिलों के एक या दो स्थानों में भारी बारिश की संभावना है। वहीं छह अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। शराब कारोबार करते हुए महिला के साथ आईटीबीपी जवान गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इसे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी बिहार में शराब तस्करी रुकने का नाम नहीं ले रही। बता दें कि ताजा मामला jamui के टाउन थाना क्षेत्र के बोधवन तालाब का है, जहां पुलिस और आबकारी विभाग के द्वारा छापेमारी अभियान के दौरान एक थार गाड़ी से आठ कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही एक महिला समेत आईटीबीपी के एक जवान की गिरफ्तारी की गई है, जिनकी पहचान राहुल कुमार और टुट्टू के रूप में की गई है। वहीं महिला को पूछताछ के बाद जेल भेजने की प्रक्रिया की जा रही। इस बारे में आबकारी विभाग के अधीक्षक संजीव ठाकुर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि दोनों गिरफ्तार किए गए व्यक्ति से पूछताछ की जा रही है। जांच पड़ताल के बाद जेल भेजने की प्रक्रिया की जाएगी।
छह सौ तीन रुपए में मिलेगा एलपीजी सिलेंडर। केंद्र सरकार की ओर से एलपीजी सिलेंडर की कीमत पर सौ रुपए अतिरिक्त सब्सिडी देने का निर्णय लिया गया है, लेकिन बता दें कि यह सब्सिडी सभी लोगों को नहीं मिलेगी। यह सब्सिडी उन्हीं लोगों को मिल सकती है जो उज्ज्वला योजना के लाभार्थी होंगे। बता दें कि अब इन लोगों को एलपीजी सिलेंडर केवल छह सौ तीन रुपए में मिलेगी। मालूम हो कि अब तक सरकार की ओर से उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को एलपीजी सिलेंडर पर दो सौ रुपए की सब्सिडी दी जाती थी, जिसमें अब सौ रुपए की और बढ़ोतरी कर दी गई है, यानी कि अब लाभार्थियों को कुल तीन सौ रुपए की सब्सिडी मिलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उज्ज्वला योजना के तहत अगले तीन साल तक महिलाओं को पचहत्तर लाख नए एलपीजी कनेक्शन देने का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे में इस लक्ष्य को हासिल करने के बाद इस योजना से लाभान्वित होने वाली महिलाओं की संख्या बढ़कर दस दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए हो जाएगी। वाल्मीकि बराज का छोड़ा गया एक लाख तिरसठ हजार क्यूसेक पानी। बीते दिन दोपहर को लगभग तीन बजे तक गंडक बराज से लगभग एक लाख तिरसठ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जिस वजह से तटवर्ती वन क्षेत्र समेत पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्रों में पानी का जल जमाव हो गया है। बता दें कि गंडक बराज के अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नेपाल में हो रहे बारिश से तराई और पहाड़ी क्षेत्रों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं नेपाल के नारायण घाट से छूटे पानी का प्रवाह गंडक बराज के रास्ते प्रवाहित होने के कारण निचले इलाकों में रहने वाले लोगों के लिए खतरा बन गया है। यह आशंका व्यक्त की जा रही है कि बीते रात के बाद से गंडक बराज का जलस्तर दो लाख पचास हजार के पार चला गया होगा। ऐसे में गंडक बराज के सभी कर्मियों को अलर्ट पर रखा गया था। आज बिहार आएंगे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। आज यानी कि 5 अक्टूबर को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा पार्टी के पितामह कहे जाने वाले कैलाशपति मिश्र की सौवीं जयंती पर बापू सभागार में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बिहार आने वाले हैं। बता दें कि 9 महीने के भीतर जेपी नड्डा का बिहार में ये दूसरा दौरा है। अंतिम बार वे 3 जनवरी को vaishali में आए थे। ऐसे में इनके आगमन को लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं की ओर से सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। मालूम हो कि बीजेपी पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा जेपी नड्डा का डाकबंगला चौराहा पर भव्य स्वागत किया जाएगा। वहीं कैलाशपति मिश्र के जयंती समारोह में बीजेपी की ओर से पुराने नेताओं को इकट्ठा करा गया है और इसके तहत राज्य के सभी जिला में कार्यक्रम आयोजित करवाए जाएंगे और जनसंघ और बीजेपी से जुड़े पुराने नेताओं को सम्मानित किया जाएगा। जमानत मिलने के बाद तेजस्वी यादव ने इस अंदाज में कही अपनी बात। बीते दिन दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा लैंड फॉर जॉब मामले में लालू परिवार को बड़ी राहत दे दी गई है। दरअसल बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, राज्यसभा सांसद मीसा भारती और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव इस मामले की सुनवाई को लेकर कोर्ट पहुंचे थे, जहां अदालत की ओर से उन्हें जमानत देते हुए राहत दे दी गई। वहीं सुनवाई के बाद तेजस्वी यादव के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि कानून चीज थी, हम अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा कि हमें न्यायपालिका पर भरोसा था, हमारी ओर से उनके सामने मामले को रखा गया और हमें जमानत मिल गई। हम इस फैसले का स्वागत करते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि देश में क्या हो रहा है। जो लोग सच बोलते हैं, लोगों की आवाज को उठाते हैं और सरकार पर सवाल उठाते हैं, उन्हें कार्रवाई का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि अगर आप बीजेपी के साथ रहेंगे तो आपके सारे दाग धब्बे साफ हो जाएंगे और आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। बिहार में हुई जाति गणना पर बीजेपी सांसद रविशंकर प्रसाद ने किया बड़ा दावा। जब से बिहार में जाति आधारित जनगणना की सर्वे की रिपोर्ट जारी की गई है, तब से लगातार सियासी गलियारों में बयानबाजी का दौर चल रहा है। इसी कड़ी में अब इस मामले पर पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद के द्वारा दावा करते हुए कहा गया है कि जाति गणना में फर्जीवाड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि उनके घर जनगणना के लिए एक टीम आई थी, लेकिन वह गेट से वापस चली गई। यहां तक कि उन्होंने उनका हस्ताक्षर भी नहीं लिया। उन्होंने कहा कि वे पटना साहिब के सांसद हैं, ऐसे में जब उनके साथ ये हुआ है तो बाकी लोगों के साथ भी ऐसा हुआ होगा। उन्होंने सीएम नीतीश से सवाल पूछते हुए कहा कि नीतीश कुमार हमें बताएं कि कितने परिवारों से फॉर्म पर एंट्री कराई गई, परिवार के मुखिया के हस्ताक्षर लिए गए। उन्होंने रिकॉर्ड जारी करने की मांग की है। जाति गणना के सर्वे में बहुत खामियां हैं, इसमें फर्जीवाड़ा हुआ है। दिल्ली शराब घोटाले में 11 घंटे की पूछताछ के बाद आप सांसद संजय सिंह गिरफ्तार। बीते दिन प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा करीब 11 घंटे की पूछताछ के बाद आम आदमी पार्टी के और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के करीबी सांसद संजय सिंह को दिल्ली आबकारी नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि इस मामले को लेकर प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा जो चार्जशीट जारी किया गया था, उसमें सांसद संजय सिंह का भी नाम था। ऐसे में बीते दिन सुबह साढ़े छह बजे ही ईडी संजय सिंह के 125 नॉर्थ एवेन्यू स्थित सरकारी आवास पर छापेमारी करने पहुंच गई थी। इसकी जानकारी ईडी के द्वारा लोकल पुलिस थाना को भी नहीं दी गई थी। मालूम हो कि इस मामले को लेकर अब तक ईडी के द्वारा कुल 12 लोगों की गिरफ्तारी की जा चुकी है। वहीं संजय सिंह इस मामले में गिरफ्तार होने वाले तेरहवें व्यक्ति बन गए हैं। रोहित शर्मा ने अपनी कप्तानी को लेकर दिया बड़ा बयान। आज से विश्व कप 2023 की शुरुआत होने वाली है। इसी बीच रोहित शर्मा की ओर से अपनी कप्तानी को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया गया है। उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि जाहिर तौर पर 26-27 साल की उम्र में आपको टीम का नेतृत्व करने का मौका पाने के लिए अपने चरम पर होना होगा। आप भारतीय टीम की कप्तानी की बात कर रहे हैं, टीम में कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो कप्तानी संभाल सकते हैं। मुझे अपने मौके का इंतजार करना पड़ा और यह इसके लायक था। मुझसे पहले विराट कोहली और एम एस धोनी कप्तान थे। जिन खिलाड़ियों को कप्तानी नहीं मिली उनके नाम पढ़े गौतम गंभीर, वीरेंद्र सहवाग, ये सभी भारतीय क्रिकेट के महान खिलाड़ी हैं। युवराज सिंह को भी आप नहीं भूल सकते, उन्हें कभी भी भारत का नेतृत्व करने का मौका नहीं मिला। युवराज भारत के मैच विनर थे, उन्हें भारत का नेतृत्व करना चाहिए था, लेकिन उन्हें मौका नहीं मिला। यही तो जिंदगी है। उन्होंने कहा कि अब यह अवसर पाकर मैं आभारी हूं। मैं कहूंगा कि जब मुझे समझ आ गया कि टीम का नेतृत्व कैसे करना है तो भारतीय टीम की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। ईस्ट इंडिया कंपनी को 1676 में इंग्लैंड के राजा से मुंबई में भारतीय मुद्रा ढालने का अधिकार मिला। मीरा साहिब बीवी उन्नीस सौ नवासी में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज बनी। राजधानी कंपाला से नील नदी को उन्नीस सौ संतानवे को स्रोत जिंजा में प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल ने महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। भारतीय टेनिस खिलाड़ी लिएंडर पेस तथा महेश भूपति ने जिम कुरियर तथा एलेक्स ओ ब्रायन को पराजित कर चाइना ओपन टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता। भारत ने व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि पर होने वाली विशेष बैठक में शामिल नहीं होने का फैसला उन्नीस सौ निन्यानवे में किया। केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशानुसार सेतु समुद्रम परियोजना के लिए दूसरी जगहों का परीक्षण 2008 में शुरू किया। भारत में दुनिया का सबसे सस्ता 2250 रुपए का टैबलेट पीसी आकाश 2011 में जारी किया गया। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने 2011 में निर्णय दिया कि सरकार या उसके विभागों द्वारा किसी विशेष उद्देश्य से अधिग्रहित की गई जमीन का उपयोग नहीं बदला जा सकता है, न इस जमीन को निजी प्रयोग के लिए किसी व्यक्ति को या व्यावसायिक कंपनियों को दिया जा सकता है। भारतीय इतिहास की प्रसिद्ध वीरांगना रानियों में से एक रानी दुर्गावती का जन्म 1524 में हुआ। समाज सुधारक तथा स्वतंत्रता सेनानी किशोरी लाल मशरूवाला का जन्म 1890 में हुआ। भारतीय अभिनेता, हास्य कलाकार, राजनीतिक व्यंग्यकार, नाटककार, फिल्म निर्देशक और अधिवक्ता चो रामस्वामी का जन्म 1934 में हुआ। भारत में ब्रिटिश राज के दूसरे गवर्नर जनरल व commander in chief Lord Cornwallis का गाजीपुर में निधन 1805 को हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यास लेखकों में से एक दुर्गा प्रसाद खत्री का निधन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। हिंदी जगत के प्रमुख साहित्यकार भगवती चरण वर्मा का निधन उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ। भारत के पेशेवर बिलियर्ड्स खिलाड़ी विल्सन जोन्स का निधन 2003 में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय से संबद्ध एक वेबसाइट सरकारी नौकरियों की पेशकश करने का दावा करती है और गैर वापसी योग्य पंजीकरण शुल्क के रूप में चार सौ पैंतीस रुपए मांगती है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट भारत सरकार से संबद्ध नहीं है। Ministry of social justice and empowerment government of India की आधिकारिक website H T T P colon slash slash social justice dot G O V dot in है। व्हाट्सएप यूजर अपने नाम से बना सकेंगे अकाउंट। मेटा के स्वामित्व वाला व्हाट्सएप कथित तौर पर व्हाट्सएप यूजर नेम सेट करने के फीचर पर काम कर रहा है, जिसे यूजर अपने अकाउंट के लिए यूनिक यूजर नेम चुन सकते हैं। वर्तमान में डेवलपमेंट फेज में है। ये feature popular instant messaging app के भविष्य के अपडेट में पेश किए जाने की उम्मीद है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि गूगल प्ले स्टोर से एंड्रॉयड दो दशमलव दो तीन दशमलव एक एक दशमलव एक पाँच अपडेट के लिए लेटेस्ट व्हाट्सएप बीटा इंस्टॉल करने के बाद अपने नए बिल्ड की अपनी सामान्य खोज के दौरान एक महत्वपूर्ण विशेषता देखी। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के अनुसार व्हाट्सएप से ऐप सेटिंग्स के भीतर एक यूजर नेम फीचर पेश करने पर काम कर रहा है। यूजर इस फीचर को व्हाट्सएप सेटिंग्स मेनू के जरिए एक्सेस कर पाएंगे। खासतौर से प्रोफाइल सेक्शन में यूजर नेम सेलेक्ट कर यूजर कॉन्टैक्ट की पहचान सिर्फ नंबर से नहीं की जा सकेगी। इसके बजाय उनके पास एक यूनिक और याद रखने में आसान यूजर नेम बनाने का ऑप्शन होगा। हालांकि ये फीचर अभी तैयार किया जा रहा है। दरभंगा एम्स के लिए भाजपा नेताओं का अनशन तोड़ा केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री ने। इन दिनों दरभंगा एम्स के निर्माण को लेकर सियासी गलियारों में चर्चा तेज है। इसी बीच पिछले कई दिनों से दरभंगा एम्स को लेकर अनशन पर बैठे भाजपा नेताओं का अनशन बीते दिन समाप्त हो गया है। दरअसल बीते दिन केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री एसपी बघेल के द्वारा धरना स्थल पर पहुंचकर नेताओं को जूस पिलाकर अनशन को समाप्त करवाया गया। इस मौके पर केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री के द्वारा कहा गया कि केंद्र सरकार बहुत जल्द ही एक टीम बनाकर राज्य सरकार से समन्वय बनाकर एम्स निर्माण के काम को आगे बढ़ाने का काम करेगी। इसके लिए केवल बिहार सरकार की ओर से एम्स के निर्माण के लिए प्रस्तावित की गई जमीन को समतल करके दे दिया जाए। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे ही जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी आरबीआई द्वारा दी गई है? Option A Federal Bank, option B HDFC Bank, option C State Bank of India, option D Bank of India. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए फेडरल बैंक। अगला सवाल, हाल ही में विश्व बैंक ने 2023-24 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? ऑप्शन ए चार दशमलव तीन शून्य प्रतिशत, ऑप्शन बी पांच दशमलव तीन शून्य प्रतिशत, ऑप्शन सी छह दशमलव तीन शून्य प्रतिशत, ऑप्शन डी सात दशमलव तीन आठ प्रतिशत। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी छह दशमलव तीन शून्य प्रतिशत। अगला सवाल, बिहार को उड़ीसा से कब अलग किया गया? Option A 1935, option B 1936, option C 1942, option D 1947। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1936। अगला सवाल, वैदिक काल में बिहार का नाम क्या था? Option A Pavapuri, option B Pushpuri, option C Pataliputra, option D Prachya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी प्राच्य। अगला सवाल, महावीर ने किस भाषा में जैन धर्म का प्रचार किया? Option A Pali, option B Sanskrit, option C Brahmi, option D Prakrit.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी प्राकृत। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अमित यादव, मेनका गोनर शर्मा, संजीत कुमार, सुरेंद्र कुमार, वी के प्रजापति, मोहम्मद फहीम, आरती कुमारी, लालू प्रसाद, कुमार चंदू, मोहम्मद शकील, प्रभात जायसवाल, सदुल्लाह पलवी, राजीव कुमार, रुपेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में कौन सा मेला लगता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।